दोस्तों अस्ती के दशक में बॉलिवर्ड में ऐसी बहुत से अभिनित्रिया रही जिन्होंने अभिनाय के दम पर बॉलिवर्ड पर राज किया ऐसी ही एक अभिनित्री है जया प्रदा जया प्रदा एक भारतिय फिल्म अभिनित्री और राजनित्रि के हैं वो असी के दशक की सबसे सफल अब नित्रियों में से एक है उन्होंने तेलगू, हिंदी, कन्नड, मल्यालम, बंगाली और मराठी फिल्मों में अभिने किया है लेकिन बहुत से अब नित्रियों की तरह ही जया प्रदा ने भी अपना करियर बीच में ही छोड़ दिया लेकिन इनके करियर छोड़ने की वज़य शादी नहीं बलकि कुछ और ही था आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको जया प्रदा के उस वज़य से रूबरू करवाने वाले हैं जिस वज़य से उन्होंने अपना सफल करियर बीच में ही छोड़ दिया और साथ ही आज हम आपको जया प्रदा की आज की तस्वीरों से भी रूबरू करवाएंगे जिन में आप इन्हें पहचान ही नहीं पाएंगे लेकिन इससे पहले इनके शांदार अभिने के लिए एक लाइक तो वीडियो पर बनता है जया प्रदा का जन्म 3 अप्रेल 1962 को आंगर प्रदीश में हुआ तब इनका नाम ललीता राजा मुंदरी था जो बाद में बदल कर जया प्रदा रख दिया गया उनके पिता कृष्ण राव तेलगू फिल्म विताय दाता थे और जया प्रदा ने अपनी पढ़ाई तेलगू माधिमिक स्कूल से पूरी की और साथी कम उम्र में निरत्य और संगीत की शिक्षा भी हासिल कर ली जब जया 14 साल की थी तब उन्होंने अपने स्कूल में निरत्य प्रदर्शन किया वही पर दर्शकों की बीच एक फिल्म निर्देशक और फिल्म निर्माता के भी तिलग मौजूद थे उन्होंने जया को 1976 की तेलगू फिल्म भूममी कोसम में एक छोटा सा रोल ओफर कर दिया अपने परिवार के प्रोथ साहन के वज़े से जया ने उस रोल को स्विकार कर लिया 1989 में जया ने बॉलिवड में सरगम फिल्म से डेब्यू किया ये फिल्म बहुत बड़ी हिट साबित हुई लेकिन उस वक्त उन्हें हिंदी नहीं आती थी इसके बाद उन्होंने हिंदी सीखी और सा 1982 में रिलीज हुई फिल्म कामचोर में उन्होंने पहली बार हिंदी पूरी तरह से बूली इसके बाद वो लगातार हिंदी फिल्मों में काम करने लगी लेकिन 1984 में रिलीज हुई फिल्म शेराबी फिल्म में दर्शकों को अमिता बच्चन और जयाप्रदा की जोड़ी बेहद पसंद आई ये फिल्म ब्लॉक बस्टर स्वाबित हुई इसके बाद उनका नाम भी बड़ी हिरोईन में शुमार होने लगा इस प्रकार अब तक उन्होंने साथ भाषाओं में अभने किया है और तीस साल के फिल्मी करियर में उन्होंने तीन सो से ज्यादा फिल्मों में काम किया 1986 में उन्होंने पहले से ही शादी शुदा निर्माता शिरीकांत नहता से शादी की वर्ष 1994 में वो तेलगू देशम पार्टी टीडीपी में शामिल हुई राजनीती में प्रवेश करने के बाद उन्होंने इपने करियर के शीर्ष पर फिल्म उद्योग को बीच में छोड़ दिया एक जमाने में खुबसूरत दिखने वाली जया आज वक्त के साथ बहुत बदल चुकी है आज उनके उम्र का असर उनके चहरे पर साफ देखा जा सकता है इनके फैंस तो आज के इनकी तस्विरे देख कर पहली नजर में ही पहचान नहीं पाए होंगे दूस्तों आपको जया प्रिदा की कौन से फिल्म सबसे बहतुरीन लगती है उस फिल्म का नाम हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर बताएं और साथी बॉलिवर्ड के गुमनामी चेहरों की खबर सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरू करते हैं